वंदे मातरम, जय भारत। आज भारत में निरंतर हॉस्पिटलों की संख्या बढ़ रही है और कितनी तेज़ी से बढ़ रही है इसका अनुमान आप नहीं लगा सकते। लगभग हर महीने 15 परसेंट नए हॉस्पिटल इस देश में खड़े हो जाते हैं। हॉस्पिटलों की संख्या बढ़ते बढ़ते रोगियों की संख्या भी, जितनी हॉस्पिटलों की संख्या बढ़ रही है उससे कई गुना ज़्यादा रोगियों की संख्या बढ़ रही है। 26 करोड़ लीवर के रोगी, किडनी के रोगी 13 करोड़, 10 करोड़ हार्ट के रोगी, कैंसर के रोगी 90 लाख हर साल कैंसर के रोगी अपनी जान गंवा देते हैं। यानी कि लगभग एक करोड़ लोग कैंसर से मर जाते हैं, तो रोगियों की संख्या कितनी होगी उस चीज़ का अंदाज़ा समाज लगाएं। आज का ये जो वीडियो है पूरे देश के लिए है और विशेष रूप से उन देशवासियों के लिए है जो भाई राजीव दीक्षित जी को सुनते हैं, समझते हैं और जो कुछ करना चाहते हैं और जो ये चाहते हैं कि एलोपैथी की जो गुलामी इस देश पे है, हॉस्पिटलों का जो जाल बिछा हुआ है, इस जाल को तोड़ के, इस चक्रव्यूह को तोड़ के बाहर निकल जाएं, तो उन सब युवकों से मेरा निवेदन है कि आप आगे आइए। हमें हर ज़िले पे गुरुकुल का निर्माण करना है और ऐसे युवकों की आवश्यकता है जो कभी आज़ादी की लड़ाई में सात लाख बत्तीस हज़ार आठ सौ चौंतीस लोग शहीद हुए थे, बिना किसी स्वार्थ के, बिना किसी तनख्वाह के, बिना किसी पैसे के जो शहीद हुए थे। आज मैं कहता हूं कि आपको शहादत देने की आवश्यकता नहीं है, आज आवश्यकता है आपको ज्ञान प्राप्त करने की। आप सब युवकों को ज्ञान लेना है, ज्ञान लेके हर ज़िले में गुरुकुल खोलना है और गुरुकुल खोल के आपको वहाँ पे चिकित्सा भी करनी है, लोगों की शिक्षा भी आपको देना है, भारत की जो पूंजी विदेशों में जा रही है उसे भी रोकना है। तो मैं आमंत्रित करता हूं देश के सभी युवकों को जो सीखना चाहते हैं। हर माह पहले जो संख्या हम पाँच लोगों को सिखाते थे उस संख्या को अब हमने डबल कर दिया है, क्योंकि ईश्वर की कृपा से, दानदाताओं की कृपा से कुछ मकान का निर्माण कार्य पूरा हो गया है। तो 20 तारीख से जो ये प्रशिक्षण शिविर होगा इसमें 10 युवकों को हम आमंत्रित करते हैं जिनको हम चिकित्सा सिखाएंगे और सीखने के बाद वो समाज को जागरूक करेंगे और ठीक करेंगे। और ऐसा इसलिए भी क्योंकि आप ये देखिए, एलोपैथी की आ, कैंसर के विषय में मैं बात करूं तो मेरे सामने एक रोगी हैं और इनको 25 कीमो लग चुकी हैं और एक कीमो की लागत लगभग छियानवे हज़ार है, यानी कि 25 लाख रुपए ये खर्च कर चुके हैं, सरकार के 25 लाख खर्च हो चुके हैं, क्योंकि गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ये कीमो लगवा रहे हैं सब्सिडी सब्सिडी के ऊपर। जो ओरिजिनल वैल्यू है इसकी वो लगभग छियानवे हज़ार रुपये है, सब्सिडी पे इनको ये तीस हज़ार रुपये मिल रही है। यानी कि भारत का भारत के देशवासियों का अनमोल पैसा लगभग 25 लाख रुपए खर्च हो गया और उसके बाद भी रोगी गुरुकुल के अंदर बैठा है अपनी बीमारी को लेके, क्योंकि बीमारी में सुधार नहीं, निरंतर गिरावट है। तो दो शब्द मैं इनके भी चाहूँगा कि ये दो शब्द आयुर्वेद के बारे में, गोमाता के बारे में, और इन्होंने 25 कीमों के बाद क्या स्थिति है इनकी बताएं। क्या कीमों से कोई लाभ हुआ है आपको?
मेरे को अभी कुछ लाभ नहीं हुआ और मेरे एक तो दर्द रहता है और दर्द रहता है एक तो मेरे, और उसके बाद में थोड़ा चक्कर भी आता है और सांस चढ़ने सांस चढ़ने लग जाता है।
थोड़ा जोर से बोलना।
कभी कभी मतलब हाथ पैर भी सुन्न हो जाते हैं। धीरे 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 मैं सोचा फ़ायदा होगा, लेकिन फ़ायदा नहीं हो रहा है और नीचे जा रहा हूँ मैं।
तो आप खुद देख सकते हैं कि 25 कीमों के बाद भी निरंतर गिरावट हो रही है। और एक तरफ मैं आपको एक ये खत अभी सुबह सुबह एक रोगी ने मुझे उसकी माँ ने गुरुकुल के नाम से भेजा है और मेरी आंखों में आंसू आ गए इस खत को पढ़ के। मैं चाहूँगा कि एक बार ये खत आप सभी देशवासी देखें कि क्या शक्ति है गौ माता की, क्या शक्ति है प्रकृति माँ की। एम्स में कीमो लगवाते लगवाते जो डब्ल्यू एस सी की रेंज आठ थी, मात्र एक महीने में गौ माता ने इस रेंज को एक पे लेके, जो वर्षों से कभी ठीक नहीं हुआ, कीमो भारत के सबसे बड़े हॉस्पिटल ने लगाने के बाद भी आज वो किस स्थिति में ये माँ का खत है, इसका फ़ोटो ले लेंगे ये, ठीक है। और बहुत सारे रोगी हैं, हजारों रोगी ठीक होके गए हैं और लाखों को ठीक होना है। हर वो व्यक्ति ठीक होके जाएगा जिसका प्रकृति माँ और गौ माता में विश्वास है। तो सभी युवक जो चाहते हैं निस्वार्थ भाव से, जिसे पैसे की भूख नहीं है, जिसको धन की भूख नहीं है, जो ये चाहता है कि बस मैं, मुझे मनुष्य जन्म ईश्वर ने दिया और इस जीवन को सार्थक करना है, वो सभी गुरुकुल आएँ, ज्ञान प्राप्त करें और नए नए गुरुकुलों का निर्माण करें, जिससे देश हमारा आगे बढ़े, प्रकृति माँ हमारी आगे बढ़े। वंदे मातरम, जय भारत।